ये है आपका object oriented technology and Java programming, यानी कि ये java का पेपर है M C S zero two four और ये old M C A old course वाले के लिए है। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन मैं इसलिए कर रहा हूँ कि फर्स्ट क्वेश्चन से आप लोग को क्वेश्चन पैटर्न का आइडिया लग जाएगा कि, कि किस टाइप से। और फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो एवरेज फोर्टी मार्क्स का है, तो आप फर्स्ट क्वेश्चन को कर अगर अच्छा से मान लो कर लेते हो तो आपका जो है वो एग्जाम श्योर हो जाता है, आपको बैक का कोई चांस नहीं है। तो मतलब हमने फर्स्ट क्वेश्चन इसका लिया है, अभी इसका हम तीन चार सेट डालेंगे। तो क्वेश्चन इसमें जो है रिपीटिटिव रहता है, ऐसा नहीं समझना कि ये क्वेश्चन पूछ दिया है तो अब नहीं पूछेगा। तो ये जस्ट इससे पिछले एग्जाम का है, दिसंबर जो टर्म एंड एग्जाम दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में हुआ था उसके लिए। पहला क्वेश्चन है compare data abstraction and data hiding, give an example of each. तो आपको सबसे पहले एब्स्ट्रैक्शन बताना है और डेटा हाइडिंग बताना है। अब यहाँ पर देखो मैं क्या किया हूँ, मैं थोड़ा सा एडवांस कर दिया हूँ। एडवांस मैं क्या किया हूँ कि आपको यहाँ पर मैं कर दिया हूँ क्या कि प्रोग्राम वाला एग्जाम्पल दिया हूँ। आप अगर यहाँ चाहो तो मोबाइल फ़ोन का या रियल वर्ल्ड का कोई एक भी एग्जाम्पल हमारे और भी नोट्स में देखे होंगे तो वो भी एग्जाम्पल आप जैसे एनिमल में काव, कैट, डॉग इस तरह से लेके ले सकते हो, या स्मार्टफोन में आप कोई भी या पर्सन में बहुत सा एग्जाम्पल आप अगर आपको कोड याद नहीं रहता है तो आप उस टाइप का एग्जाम्पल डाल सकते हो। ये तो कोड वाला एग्जाम्पल थोड़ा एडवांस होता है, लेकिन ये हमारा फर्स्ट ब्लॉक के फर्स्ट और सेकेंड यूनिट से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो वहाँ पर आप उस राइटअप वाला भी चार लाइन एग्जाम्पल डाल सकते हो। तो पहला क्वेश्चन ये है, ये भी सही है और वो भी आप लिख सकते हो जिनको प्रोग्राम ज़्यादा नहीं आता है। तो इसका इस तरह से डेटा हाइडिंग का आप इस तरह से लिख सकते हो। आगे है आपका compare inheritance and polymorphism, give an example of each. तो फाइव मार्क्स का है, तो एक लाइन का आप डिफिनीशन प्रॉपर लिख दीजिए और उसका ये कोड बना दोगे तो वो समझ जाएगा कि भाई हो गया। उसके बाद पॉलीमॉर्फिज्म के लिए भी आप उसी तरह से दो लाइन तीन लाइन जितना हो, जैसे इसमें देखो हमने एक, एक एग्जांपल राइटअप वाला यहाँ पर आप देख रहे होंगे, for example you have a smartphone, तो ये एग्जांपल जो है इस टाइप का भी लिख के आप काम चला सकते हो। तो आप इस टाइप का एग्जांपल लिख सकते हो। अगर ये एग्जांपल आपको राइटअप वाला मान लो अगर प्रोग्राम नहीं याद रहता है तो राइटअप वाला लिख लो, अगर प्रोग्राम याद रहता है तो राइटअप वाला एग्जांपल को हटा दो और आप पूरा का पूरा ये लिख लो, ये आपका जो प्रोग्राम वाला एग्जाम्पल है प्रोग्राम कोड वो, तो ये आपका पूरा हो जाएगा। उसके बाद जो क्वेश्चन है Java, why is Java called machine independent and architecture natural. और उसके बाद कहता है what is the role of JVM. तो आपको सबसे पहले प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट जावा कैसे होता है उसके बारे में ये लिखा हुआ है, पढ़ना है, मैं पढ़ के नहीं सुना रहा हूँ, मैं केवल इंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ। ये, ये कोई क्लास नहीं है कि दो मिनट में मैं पाँच क्वेश्चन आठ क्वेश्चन करवा दूँ, तो आपको बस थोड़ा आइडिया लग जाएगा, लेकिन आपको लाइन बाय लाइन पढ़ना है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, रिपीट करता है क्वेश्चन। उसके बाद कहता है format of this system independent binary code is architecture. तो यहाँ पर ये दोनों टर्म आपको मशीन इंडिपेंडेंट भी मिल जाएगा और आर्किटेक्चर नेचुरल का भी मिल जाएगा। उसके बाद आपको जेवीएम के बारे में, तो ये जो नीचे वाला पैराग्राफ है ये जेवीएम के, के इंटर रिलेटेड है, तो आप जेवीएम के बारे में उसके बाद ये वाला डायग्राम बना दो। फिर कहता है क्या कि ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है, तो factorial of a given number. तो हम ऐसे तो फैक्टोरियल फिबोनाची का बहुत सारा प्रोग्राम हम बहुत सारा लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके डालते हैं, तो वहाँ पर तो भाई बच्चा देखता नहीं है, क्योंकि बच्चा का ध्यान रहता है कि भाई हमको कोई कॉपी में ही लिख दे। तो चलिए कॉपी में लिखने वाला ये प्रोग्राम है, तो इसमें आपको पहले तो ये बोला, उसके बाद कहता है define appropriate class and method. तो इसमें देखोगे ना तो क्लास यहाँ पर क्लास लगा हुआ है और यहाँ पर स्टेटिक स्टेटिक ये मेथड लगा हुआ है। तो ये बस उसको जो डिफाइन वाला है ना उसमें आपको ये क्लास और मेथड ऐसे बता दोगे तो वो समझ जाएगा कि क्लास कहाँ और मेथड कहाँ लगा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है एक्सेप्शन हैंडलिंग से, तो कहता है क्या कि व्हाट इज एन एक्सेप्शन, और कहता है राइट एनी थ्री एक्शन और after an exception occur in program. तो इसमें ट्राई, थ्रो, कैच, फाइनली ये सब होता है। तो आप इसके बारे में जैसे फाइव कीवर्ड है तो ये यहाँ पर बता दिया गया है, तो पहले तो एक्सेप्शन क्या होता है वो बता दो, तो आपका दो मार्क्स आ जाता है। उसके बाद उस एक्सेप्शन का जो भी ये थ्री एक्शन बोला तो उससे रिलेटेड कुछ ये राइटअप लिखो। उसके बाद इसका प्रोग्राम लगा दो, जैसे हमने ट्राई कैच और फाइनली का बना दिया, आप हो सकता है ट्राई थ्रो और कैच का बना दो। तो इस टाइप का कोई भी प्रोग्राम आप इसमें लिख सकते हो, प्रोग्राम इसमें लिखना जरूरी हो जाता है। उसके बाद आता है what is thread and explain how thread is created implementing runnable interface. तो आप इसमें थ्रेड का जो मल्टी थ्रेड से होता है, फिर थ्रेड आता है, तो थ्रेड के बारे में बताना है और थ्रेड के इम्प्लीमेंटेशन का ये कुछ लिखा हुआ है, जैसे static thread, current thread, string, ये तो ये सब हमारा मेथड होता है जहाँ से कि थ्रेड को हम लोग इंटरफेस, ऐसे तो होना बहुत कुछ चाहिए लेकिन फाइव मार्क्स के लिए आपको इतना ही प्रॉपर ढंग से लिख लोगे। उसके बाद आता है सीरियलाइजेशन। सीरियलाइजेशन जो है वो उठा लो, सीरियलाइजेशन के बारे में लिख दीजिए। सीरियलाइजेशन के बारे में लिखने के बाद जैसे ये क्वेश्चन है ट्रांजिट और वोलेटाइल कीवर्ड, तो ये रिपीट क्वेश्चन करता है, ये इससे पिछले एग्जाम में शॉर्ट नोट में था, तो आप उसको भी प्रॉपर ढंग से तैयार करके लिख सकते हो।
अगला आता है आपका discuss the architecture of applet with the help of suitable. तो आपको एपलेट के बारे में बता देना है, एपलेट कितना टाइप का होता है वो बता दो और एपलेट का आर्किटेक्चर बना दो। क्योंकि फाइव मार्क्स का है तो आप उससे ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकते हो। अगर आप चाहो तो एक एक जैसे वेब ब्राउज़र क्या होता है जब भी हम तो इसे कर सकते हो, बट ये ज़रूरी नहीं है। आप इस टाइप टाइप का फिगर बना दो, वो सामने वाला समझ जाएगा। तो ये हमारा रहा फर्स्ट क्वेश्चन, ये फोर्टी मार्क्स का था, फाइव मार्क्स का एट क्वेश्चन था इसमें। उसके बाद ये हमारा जैसे हर वीडियो में रहता है, लास्ट में जिस क्वेश्चन पेपर को हमने सॉल्व किया है वो क्वेश्चन आपको अटैच है यहाँ पर। तो आप यहाँ से अपना क्वेश्चन देख सकते हो। अगर कोई भी आपको कुछ लगे गलत है या आपको कुछ और भी इसमें चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। आपका कमेंट का हमेशा वेलकम रहेगा। आज के लिए इतना ही अभी, धन्यवाद।